hello friends, आज की इस वीडियो में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में लेके आए हैं लेजर कंपनी की ऑटो इमर्शन हीटर, यानी कि पानी को गर्म करने वाली रोड। यदि आप इसे ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, उसके ऊपर आप क्लिक करके अपना एड्रेस लिखकर आप इसे ऑनलाइन भी अपने घर पर मंगा सकते हैं। इस इमर्शन को हम जब पानी के अंदर लगाकर बिजली का स्विच ऑन कर देते हैं तो जब पानी फुल गर्म हो जाएगा तो ऑटोमेटिक यह रोड है यह ऑफ हो जाएगी और जो बिजली है वह हमारी खर्च नहीं होगी। जब पानी ठंडा होगा तो दोबारा फिर चल जाएगी और पानी जब गर्म हो जाएगा फिर दोबारा से बंद हो जाएगी। सिंपल जो इमर्शन होती है, यदि हम उसे पानी के अंदर लगाकर और स्विच ऑन करके भूल जाते हैं तो पानी को उबालती रहेगी, वह ऑटोमेटिक कभी भी कट नहीं होती। उसके कारण हादसे भी अनेक होते हैं, परंतु यह सबसे सुरक्षित होती है। चलो दोस्तों, अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये सामने आप देख सकते हैं लेजर कंपनी की है, 2 साल इसकी वारंटी रहती है, डोर स्टेप इस कंपनी की सर्विस है। बॉक्स के ऊपर आपको इमेज भी दिखाई दे रही होगी। ऑटो इमर्शन हीटर है, जैसे कि 1 किलो वाट, 1.5 किलो वाट और 2 किलो वाट 3 साइज में आती है। साइड में आप देखेंगे आप लिखा है shock proof connector supply cord है, कॉपर एलिमेंट है, ऑटो टेम्परेचर कंट्रोल है, पावर इंडिकेटर इसके अंदर दिया हुआ है। अब बॉक्स को दूसरी साइड देखते हैं, यहाँ पर भी कुछ एक आपको लिखा हुआ है। जब भी आप इसे यूज़ करें तो कुछ एक इंपॉर्टेंट्स इनके नोटिस दिए हुए आपको एक बार जरूर पढ़ लें। साइड में आप देखेंगे यहाँ पर लिखा जैसे प्रोडक्ट है auto immersion water heater है, मॉडल है 1.5 किलो वाट का, क्वांटिटी एक पीस है, एम आर पी इसका आठ सौ पचानवे रुपये दिया हुआ है। जो हमारे घर के अंदर 230 वोल्ट की बिजली आती है उसके अंदर हम इसे आसानी से चला सकते हैं। तो चलो दोस्तों, अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं बॉक्स से और आपको दिखा देते हैं कि किस तरह की होती है। तो बॉक्स के अंदर है तो सबसे पहले इसको हमने बाहर निकाल दिया है। बाहर निकाल कर आप देख सकते हैं इसकी पैकिंग की बात करते हैं, पैकिंग बहुत ही अच्छी दी है, पॉलीथीन के अंदर पैक है। इसको भी हम पॉलीथीन से बाहर निकाल लेते हैं। यह जो इमर्शन है इसको हमने पॉलीथीन से बाहर निकाल लिया है। लुक वाइज आप देख सकते हैं इस तरह का इसका लुक है। ऊपर की साइड आप देखेंगे यहाँ पर लेजर कंपनी का नाम लिखा है, ऑटो इमर्शन है, यह भी स्पेशल इसके ऊपर लिखा है। ऊपर की साइड एक इंडिकेटर लगा हुआ है, जब यह चलेगी तो यह इंडिकेटर ऑन हो जाएगा, देख सकते हैं आप। और नीचे आप देखेंगे यहाँ पर भी लेजर कंपनी का नाम लिखा हुआ है और यह कितने किलो वाट की, इस तरह सब कुछ इसके ऊपर डिटेल इसकी लिखी होती है। वाटर लेवल के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी दी हुई है। नीचे की साइड आप देखेंगे यह कॉपर का इसका एलिमेंट है और साथ में इसकी वायर लगी होती है और 6 एम्पेयर का 3 पिन टॉप लगा होता है, जिसको हम 6 एम्पेयर की सॉकेट के अंदर आसानी से लगा सकते हैं। इस रोड को बाल्टी या टंकी के अंदर लटकाने के लिए एक साइड में हुक सा दिया हुआ है, इस तरह से इसको लटकाया जाता ताकि यह पानी के अंदर पूरी की पूरी ना डूबे, क्योंकि इसको पानी के अंदर हम पूरी नहीं डुबो सकते। अब मैं आपको बता देता हूँ कि 3 पाइप है वह ऊपर की साइड से नीचे की तरफ आई हुई है। दो जो पाइप है ये कॉपर का एलिमेंट होता है जो कि पानी को गर्म करता है। साइड में पीछे आपको एक पाइप और दिखाई दे रही है, छोटी सी है, इसके अंदर थर्मोस्टेट लगा होता है। जब पानी पूरा गर्म हो जाता है तो ऑटोमेटिक वह कट हो जाता है। जब इसको लगेगा कि पानी पूरा गर्म नहीं है तो यह ऑटोमेटिक फिर ऑन हो जाएगा।
पानी गर्म करने के लिए यह जो रोड है यह बेस्ट है। कहीं पर भी हम इसे आसानी से बैग के अंदर डाल कर लेके जा सकते हैं। और साथ में ही जब हम कहीं पर भी पानी गर्म कर रहे हैं, पानी गर्म करते समय हम स्विच को ऑफ करना भूल जाते हैं तो भी हमें कोई डर नहीं है, कोई भी हादसा नहीं होता है। कंपनी के द्वारा एक बात स्पेशल बोली जाती है, जब भी इस रोड को हम बिना पानी चलाते हैं तो इसका जो एलिमेंट होता है वह फट जाता है। फटने की कंपनी के द्वारा कोई भी गारंटी नहीं दी जाती है, यानी कि बिना पानी जब हम इसे चलाएंगे तो यह गर्म होगी, गर्म होते ही इसका जो एलिमेंट है यह फट जाएगा और कंपनी इसकी कोई भी गारंटी नहीं देगी। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक भी कर दें, साथ में ही अपने दोस्तों के पास भी शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद दोस्तों।